हेलो गाईज आप लोग कैसे हैं उमीद करती हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूं और आज मैं दोपहर के खाने में आप लोगों से मिल रही हूं तो आज मैं बना रही हूं दाल चावल और रहर की दाल चावल और मुंगा अलू के सब्जी बना रही हूं तो मैं अब तयारी करके आप लोगों से मिलती हूं यह देखिए मैंने कड़ाई में तेल डाल दिया है और तेल गरम हो रहा है वो ही गया है और यह देखिए मुंगा आलू इमने काटके रखा है सब्जी और यह प्याज काटके रखा है बारिक काटके रखा है लैसुन और अधरक दोनों मैंने छोटी वाली कुटनी जो रहती है विष्टील वाली उसमें मैंने कुचड के रखा है और टमाटर भी मैंने पीस के रखा है चौपर में का पीस के रखा है और ये मुनगा अलू के साथ में बड़ी बहुत अच्छी लगती है बड़ी की सबजी मुनगा अलू, बड़ी, सेमी, बैगन सब डाल दो लेकिन मेरे पास अभी मुनगा अलू और बड़ी है रखिया बड़ी तो मैं ये डालके बना रही हूँ और अब मैं चालू करती हूँ बनाना फिर मैं आपसे अभी मिलती हूँ अभी है, देखे मैंने प्याज इसमें डाल दिया है और प्याज भुंज रहा है और हलका हलका जैसे ही भुंज जाता है उगलाभी हो जाता है तो फिर मैं इसमें लेसोन अद्रक वगर डालूंगी यह मेरा प्याज उखुझ गया है और अब मैं यह लेसुन इतना लेसुन रख रही हूँ ताल तरकने के लिए और यह इतना लेसुन डाल रही हूँ यह इसमें सब्जी में और यह अद्रक भी डाल रही हूँ और इसके बाद अब डाल रही हूँ मैं इसमें मूंगा ताकि इसे थोड़ा फ्राई कर लिया जाए इसमें डाल दिया हूँ मैं इसमें मूंगा अब इसे थोड़ा फ्राई करेंगे हलका हलका भूरा भूरा इसके भोज लेंगे और इसमें अभी थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देते हैं बाकी चीज़ बाद में डालेंगे चाली यह नमक डाल दिए और अच्छे से नमक इस अब ये सबजी भुंच गई है अब ये देखिए ये बड़ी डाल रही है वैं लाल लाल सुंदर गुलाव गुलाव भुणके रखी थी ये डाल हूं है अब ँसके बाद इसमें डालेंगे अब मसाले डालती हूं इस्चे मसाले हमली जाल दिए और फोड़ा इपिसा वाला धनिया डाल दिये थोड़ा मसाला डाल दिये और यह में डाल रही है तो यह मिक्स कर देते हैं सब्जी और हुजबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है और यह एक पैकट यह मैगी का मैगी मैजिक मसाला यह मैं सभी सब्जियों में डालती हूँ यह मुझे बहुत पसंद है ने हर चीज में डालती है सब्जी ने तो यह मैं डाल रहे हैं एक पकेट पुरा डाल रहे हैं अब इसको लेक्स कर देते हैं अब अच्छे से सब्जी भूज गई है अब इसको डाल देते हैं यह चौप किया हुआ टमाटर अब इसे पकने देते हैं और अब ज़िए आप भी जरूर बनाएएगा इसी तरह से अब मुन्गा की सब्जी मुन्गा आलु की सब्जी मुन्गा आलु बड़ी इसकी मिलाते सेमी वगरा भी वैगन भी डाल दीजेगा मतर हो तो मतर भी डाल दीजेगा तो बहुत ही अच्छी लगती है जो जो आपके पास अवलेबल हो आप सब डाल दीजेगा और बनाएगा ज़रूर बनाएगा अब इसको मैं ठोब जर्पकने दूँगी फिर उसके बाद अगर रसे वाली खानी है आपको तो आप चावल के मुझे वही बहुत पसंद है तो मैं सीधर से खाती हूं तो अब इसे थोड़ा असा पकने देंगे उसके बाद इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे तो रसीली ही बनाती हूं मैं जनरली लुट-पुटी रैप की बनाती हूं तो मैं अब इसमें थोड़ा पकने देती हूं इसमें थोड़ा पानी डाल दूँगी अब यह मैंने देखिए इसमें पानी डाल दिया है भुंज गई सब्जी तो मैंने पानी डाल दिया है और अब इसे हम ढख देंगे ताकि बड़ी और आलू सब अच्छे से मुंगा सब गल जाएं और एक चीज तो मैं आपको बताना भ तो आप सब्जी बन जाए उसके बाद मैं आपसे मिलती हूं है इसमेता ही काट रहे हैं और जब अप जब सब्जी पक जाती है तब तक हम आम का लूट फूठा लेते हैं, थोड़ से आम खा लेते हैं, आम का सीजन है, तो मुझे तो आम बहुत पसंद है, मैं तो बहुत आम खाती हूँ, तो अब चलिए, थोड़ा आम खाते हैं, फिर सब्जी बन जाती है, तो फिर देखते हैं सब्जी कैसी बनी है, दे बन गई है किती सुंदर दिख लिए मैंने उपर से घ्री धनिया की पति डाल के से सजा दिया है और देखने में ही बहुत सुझारत लग रही है ऐसा लग नहीं वह बस खालो हम मिलते हैं अगले व्लॉग में तो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए शेयर किर दीजिए और अगर सब दी अच्छी लगे बना के जरूर खाईए तो कमेंट भी जरूर करिएगा बस आज के लिए इतना ही